कि जो हमारे देवी देवता हैं या थे, स्पेसिफिकली जो भगवान जिन्हें हम मानते हैं, जिन्हें पूजते हैं, वो बेसिकली गॉड्स भी थे, डेमी गॉड्स भी थे। और आजकल जो लेटेस्ट रिसर्च चल रही है, ऑफ कोर्स कंट्रोवर्शियल है, मैं ये नहीं कहूँगा कि हम उसे मानते हैं, बट एक थ्योरी है कि वो aliens थे, राइट, क्योंकि दे वर सुपर ह्यूमंस। aliens का अपना जो ग्रह है वो एक सर्टेन टाइम के बाद रहने योग्य नहीं रहा, जो आप पृथ्वी में भी अब देख रहे हैं, कुछ दिन बाद ऐसी होगा, है ना। अब उन्होंने एक ऑल्टरनेटिव जगह की तलाश की, उनसे काफ़ी हद तक मिलता जुलता उन्हें ये ग्रह मिला। तो अघोरी का आप, अघोरी से सबसे ज़्यादा क्या चीज़ डरावनी लगती है उनकी? भाई वेशभूषा से तो कोई फ़र्क पड़ता नहीं आजकल, कोई बड़ी बात नहीं है। मेनली क्या है कि जो वो शमशान में बैठ के साधना करते हैं वो थोड़ा सा एक डिस्टर्बिंग फैक्टर है। प्लस जो बॉडीज़ जलाई जाती हैं उनके कुछ पार्ट्स को वो खाते हैं, वो एक्सट्रीमली डिस्टर्बिंग पार्ट है, है ना। मगर उनके लिए नहीं है, उनके लिए देखा जाए तो एवरीथिंग is शुद्ध and made by God.
हम्म। क्या आपको नहीं लगता कि आने वाले टाइम में जो जनरेशन है वो हमारे, क्योंकि जो हम बात करते हैं हमारे वेद, पुराण, रामायण, महाभारत, इन चीज़ों से दूर हो जाएगी या इनको उन तक पहुंचाने का कोई ज़रिया बदलने की ज़रूरत है? Sir welcome to the show of books and theories podcast.
Thank you, it's an honour.
Sir सीधा क्वेश्चन पे आता हूँ मैं। मैं जनरली पहले इंट्रोडक्शन देता हूँ, पर आपकी बुक पढ़ के ना बहुत सारे क्वेश्चन हैं तो मैं सीधा क्वेश्चन पे आना चाहता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन, क्या आप तंत्र मंत्र विद्या में विश्वास रखते हैं?
बिल्कुल नहीं,
पर आपकी बुक ये कहती है।
नहीं, मेरी बुक में तंत्र मंत्र और वो सब नहीं है। अगर आप ध्यान से देखें तो जो फर्स्ट स्टोरी है उसमें मेंशन्ड है mrit sanjivani vidya, और mrit sanjivani vidya जो है वो गरुड़ पुराण में मेंशन्ड है, वो तंत्र मंत्र का पार्ट नहीं है।
हम्म। हम्म। अच्छा सर, तो ऐसी इसी अगला क्वेश्चन मेरा यही था जो अपने mrit sanjivani vidya की बात की, थोड़ा इसके बारे में बताएंगे, ये विद्या क्या है, गरुड़ पुराण में क्या मेंशन है इसके बारे में?
हाँ। mrit sanjivani vidya के बारे में ये कहा जाता है कि शिवजी ने शुक्राचार्य को सिखाई थी। इस विद्या से जो राक्षस मारे जाते थे वॉर में, जो देवताओं के साथ युद्ध होता था, तो शुक्राचार्य उस उन्हें दोबारा जिंदा कर देते थे। ये विद्या सिर्फ दो ही लोगों के पास है, शिवजी ने सिर्फ शुक्राचार्य को सिखाई थी और शुक्राचार्य ने कुबेर के बेटे को सिखाई थी, जो उनका अपना शिष्य था और जो कुबेर ने चालाकी से उनका शिष्य बनाया ही ये विद्या सिखाने के लिए।
अच्छा, तो आज की डेट में आप कह रहे हो इस विद्या के बारे में किसी को नहीं पता।
अभी तो ये भी नहीं पता कि वो विद्या वास्तव में थी भी या नहीं थी, क्योंकि ये तो वो है जो लिखा हुआ है गरुड़ पुराण में।
हम्म। तो आप क्या बिलीव करते हैं, क्या mythology है या हिस्ट्री है?
इसको तो हम mythology बोलेंगे, हिस्ट्री तो बोल नहीं सकते क्योंकि कोई साक्ष्य तो मिलता नहीं है इस चीज़ का।
तो इसको तो हम mythology ही मानेंगे, मगर बीइंग अ हिंदू डेफिनेटली हम बिलीव करते हैं।
सर लेकिन एक हमेशा क्वेश्चन होता है कि what is mythology and what is history, क्योंकि आपने बुक आपकी बात करती है mythology से भी, science से भी, साइंटिस्ट से भी, तो आपका क्या व्यू है on the prospect of mythology and on the prospect of history?
हम्म, हम्म। देखिए, बहुत सारी चीज़ें बिलीफ पे निर्भर करती हैं। हिस्ट्री जो है वो तो प्रमाणित है, है ना। कुछ चीज़ें खुदाई में मिली, कुछ चीज़ें प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देती हैं, कुछ अप्रत्यक्ष रूप से जिनके प्रमाण है वो है। मगर mythology वो चीज़ है जो सही भी हो सकती है, एक्चुअल हो भी सकती है, और ये भी हो सकता है कि वो एक पर्टिकुलर मैसेज देने के लिए, जैसे कहते हैं ना, जैसे पंचतंत्र था, पंचतंत्र में उस ऋषि ने, विष्णुगुप्त ने, वो बेसिकली विष्णु शर्मा ने, वो बेसिकली स्टोरीज के माध्यम से उन बच्चों को मॉरल सिखाए। वो स्टोरीज एक्चुअल नहीं थी, मगर मॉरल्स सिखाने के लिए उन्होंने वो एक टेक्निक यूज़ की।
हम्म
तो ये भी हो सकता है कि ये कहानियाँ हों जो एक पर्टिकुलर मैसेज देती हूँ, तो उसमें हम ये नहीं कहेंगे कि ये गलत है या सही है।
हम्म
मैं थोड़ा सा अगर स्पॉइलर दूं आपको, तो वाटर ऑफ लाइफ जो यूनिवर्स है जो हमने बनाया है, उसमें हम आगे चल के आने वाली बुक्स में ये भी बात करेंगे कि जो हमारे देवी देवता हैं यथे स्पेसिफिकली जो भगवान जिन्हें हम मानते हैं, जिन्हें पूजते हैं, वो बेसिकली गॉड्स भी थे, डेमी गॉड्स भी थे। और आजकल जो लेटेस्ट रिसर्च चल रही है, ऑफ कोर्स कंट्रोवर्शियल है, मैं ये नहीं कहूँगा कि हम उसे मानते हैं, बट एक थ्योरी है कि वो aliens थे, राइट, क्योंकि दे वर सुपर ह्यूमंस, है ना, मच सुपीरियर देन अस। आजकल लेटेस्ट बहुत चल रहा है कि भैया आपकी पृथ्वी पे जो लाइफ है ना, आपकी जो ये लाइफ यहाँ उत्पन्न हुई थी, ये बेसिकली aliens ने की थी, ठीक है।
मेरा खुद का एक वीडियो है।
अब इसका भी कोई प्रूफ तो है नहीं, है ना, तो ये मानने के ऊपर है। अगर आप मानते हैं तो आप वैसा ही सोचेंगे और आपको वैसे ही साक्ष्य मिलेंगे। अगर आप नहीं मानेंगे तो आपके पास बहुत सारी चीज़ें हैं इन्हें नकारने के
सर मैं हमेशा, मैंने खुद भी एक वीडियो बनाया इस पर, मतलब एक मेरा भी थॉट प्रोसेस था कि कहीं से aliens आए होंगे, उन्होंने दो ह्यूमन बींग्स जो उनके हिसाब से वो रोबोट्स होंगे, उनको इस अर्थ पे छोड़ा होगा और एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट बनाया होगा जिसके अंदर पेड़ पौधे फल फ्रूट सब रखे होंगे कि भाई देखिए सर्वाइव करते हैं कि नहीं करते हैं, जिसको हम बाइबल में या और ग्रंथों में ईडन गार्डन का नाम देते हैं। और जब उनको लगा कि अब ये सर्वाइव कर सकते हैं तो उन्होंने ईडन गार्डन हटा दिया और उनको फ्री अर्थ पे छोड़ दिया।
लिए। देखिए, इसमें थोड़ा सा कंट्रोवर्सी है, कंट्रोवर्शियल है। वो क्या है कि ऐसा नहीं था, पहली बात तो एलियन ज़रूरी नहीं है रोबोट्स हो, है ना।
हम्म
aliens हो सकते हैं कि एक अलग प्रजाति है, मगर अंदर से उनका बॉडी स्ट्रक्चर हम अपने से सेम नहीं कहेंगे, मगर मशीन्स भी नहीं है। रोबोट्स का मतलब तो मशीन्स हो गया। अब होता क्या था कि पृथ्वी या अर्थ या जितने भी आपके प्लैनेट्स हैं वो कुदरती बने हैं, प्रेशर से और इन सबसे चीज़ों से जो यूनिवर्स में जो चेंजेस होते रहे।
हम्म।
तो जो लेटेस्ट थ्योरी है या जो हमने भी यूज़ की है आगे, वो ये है कि aliens का अपना जो ग्रह है वो एक सर्टन टाइम के बाद रहने योग्य नहीं रहा, जो आप पृथ्वी में भी अब देख रहे हैं, कुछ दिन बाद ऐसी होगा, है ना।
हम्म।
अब उन्होंने एक ऑल्टरनेटिव जगह की तलाश की, उनसे काफ़ी हद तक मिलता जुलता उन्हें ये ग्रह मिला और उस ग्रह पे वो आए। उन्होंने यहाँ देखा कि भाई नेचुरल रिसोर्सेज वगैरह हैं, क्योंकि नेचुरल रिसोर्सेज नेचुरल हैं, है ना। वो ऐसा नहीं है कि उन्होंने आके ज़मीन खोद के गोल्ड दबा दिया, आप फिर लोग खोद के निकाल रहे हैं, ऐसा नहीं है। वो बेसिकली कुदरती उत्पन्न हुए हैं। उन्हें वो चीज़ मिली और उन्हें लगा भाई यहाँ सर्वाइवल हो सकता है, वो यहाँ रहे। उसके बाद अब उनकी तो तादाद कम थी, तो धीरे धीरे उन्होंने यहाँ पे लाइफ उत्पन्न करनी शुरू की। अब यहाँ भी दो थ्योरीज हैं, एक तो ये है कि यहाँ पे ऑलरेडी लाइफ थी, जो प्रिमिटिव लोग थे जिन्हें हम आदि मानव बोलते हैं, वो लोग थे, विकसित नहीं थे मगर थे। अब वो तो किसी काम के थे नहीं उनके, तो बेसिकली उन्होंने क्या किया कि उनमें से कुछ लोगों का डीएनए ऑल्टर किया ताकि वो उनके काम के हो जाएं।
हम्म।
अब इसमें एक छोटी सी थ्योरी क्या है कि उन्हों उनको बेसिकली इस पृथ्वी पे गोल्ड मिला, क्योंकि गोल्ड पूरे ब्रह्मांड में कहा यह जाता है कि पृथ्वी पे ही है, और जगह भी हो सकता है, मतलब अभी तक कहा यह जाता है कि पृथ्वी पे।
हम्म।
तो गोल्ड उन्हें चाहिए था। अब गोल्ड उन्हें क्यों चाहिए था? क्योंकि गोल्ड उनके सर्वाइवल के लिए ज़रूरी था। रीज़न बीइंग, उनका अपना जो प्लैनेट था, जो भी उसका एक्स वाई जेड नाम था, उसका जो एटमॉस्फेयर है वो डिप्लीट हो रहा था। उसकी रिपेयर आप गोल्ड से कर सकते हैं, इसीलिए वो इस पृथ्वी पे जम गए।
हम्म।
ठीक है। अच्छा, ये थ्योरी नासा की तरफ से भी आई थी, अगर आप गूगल करेंगे तो मिल जाएगा। ये जैसे ओजोन लेयर आपकी अब इस समय काफ़ी डिप्लीट हो रही है, कुछ है, तो उसके लिए ये एक ऑप्शन साइंटिस्ट ने दिया है कि अगर हम अंतरिक्ष में जो गोल्ड डस्ट अवेलेबल है, क्योंकि गोल्ड पार्टिकल्स होते हैं ना आपके रॉकेट्स में, इन सब में, तो वो वही है, उनको अगर आप डस्ट के फॉर्म में यूज़ करें तो आप अपने एटमॉस्फेयर की जो ओजोन लेयर है उसे रिपेयर कर सकते हैं। ये साइंटिफिक साइंटिस्ट का मानना है। अब यही थ्योरी आई कहाँ से? इसी थ्योरी पे फिर ये थ्योरी निकली कि भाई aliens जो हैं, क्योंकि उनका अपना प्लैनेट ऑलमोस्ट ख़त्म होने की कगार पे था और उन्हें गोल्ड चाहिए था उसे बचाने के लिए, तो वो यहाँ आए, उन्हें यहाँ गोल्ड मिला, उन्होंने गोल्ड यहाँ से भेजना शुरू किया अपने प्लैनेट को बचाने के लिए। अब गोल्ड यहाँ खुदाई करने के लिए जो लोग चाहिए थे या ढोने के लिए, वट एवर इट इज़, तो उन्होंने यहाँ पे कुछ लोगों को जेनेटिकली ऑल्टर किया, तो इसीलिए वो हम आदि मानव से मानव बने। इसीलिए अगर आप देखें तो शुरू में कहते नहीं थे, अब भी हम सुनते हैं कि महाभारत काल में जो लोग थे, एक तो गॉड्स थे, एक डेमी गॉड्स थे।
हम्म।
जो डेमी गॉड्स थे, they are humans and gods mix.
mix. हम्म।
वो बेसिकली वो लोग हुए जिनको गॉड्स ने ऑल्टर किया या जिनके साथ बच्चे पैदा हुए।
हम्म।
तो बेसिकली ये कंसेप्ट है गोल्ड का, और यही रीज़न है कि आपको हिंदुओं में सारे देवी देवता गोल्ड से लदे हुए मिलेंगे। That's a symbolic thing.
हम्म।
Gold उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा, वाटर ऑफ लाइफ जिसको अमृत बोला जाता है, gold is an integral component of that, ऐसा कहा गया है।
हम्म।
एक्चुअल में है नहीं ये पता नहीं, क्योंकि उसमें भी थ्योरीज है कि वो समुद्र मंथन से अमृत निकला था और सोमरस एक अलग चीज़ थी।
हम्म।
तो अब यहाँ भी दो कंट्रोवर्सी है कि भाई जो सोमरस देवता पीते हैं जिससे वो हमेशा अमर रहते हैं या जवान रहते हैं, वो बेसिकली वही अमृत है या नहीं है।
हम्म।
ये भी आप मेरी बुक में आगे पढ़ेंगे कि इसमें भी दो कंसेप्ट्स हैं बेसिकली।
हम्म। हम्म।
अब सारा तो स्पॉइलर नहीं होना।
सारा स्पॉइलर देना भी चाहिए। <laughs> लेकिन अगर हम बात करें Rise of the Devil की, इस बुक की, तो जब मैंने ये बुक पढ़ी तो मतलब एक चीज़ बहुत श्योर थी कि इसमें आप ना, आप वैदिक बात भी कर रहे हो, नहीं है? आप mrit sanjivani vidya की बात भी कर रहे हो, आप science की बात भी कर रहे हो, उसमें साइंटिस्ट का रोल भी है, तो बहुत कुछ है इसमें। और जितना कि अभी हमने दस पाँच मिनट में सुना, आपने बहुत अच्छा ज्ञान दिया, पर ये सब चीज़ें बिना रिसर्च के नहीं लिख सकता कोई। मतलब इतनी मोटी बुक लिखना, वो भी इन टॉपिक्स पे, इट्स नॉट पॉसिबल कि बिना रिसर्च के कोई गूगल करके लिख दे। तो ये दिमाग में कैसे आया और ये रिसर्च की पूरी प्रोसेस कैसी रही आपकी? और ए-, एक और चीज़ अपने ऑडियंस को बताऊंगा, सर ने दो साल में छः किताबें लिख दी हैं। <laughs> तो, तो सर रिसर्च का प्रोसेस क्या है?
देखिए, रिसर्च का प्रोसेस ये है कि when I completed my fourth standard और फिफ्थ में जब एडमिशन हुआ था, फोर्थ मैंने देहरादून से की थी, फिफ्थ का एडमिशन मेरा मेरठ में हुआ था। तो उस समय, अब तो खैर जल्दी आ जाते हैं, उस समय तो टाइम लगता था पाँच छः घंटे आने में। तो उस समय मैंने अपनी पहली किताब पढ़ी थी जो अभी मेरे कलेक्शन में रखी है, और एक पर्सनल लाइब्रेरी मैंने क्रिएट की है। अब आप उसे रिसर्च मान लीजिए या वो अपने शौक़ की वजह से हो गई, वट एवर इट इज़। तो करीब छः सात हज़ार किताबें मेरी पर्सनल लाइब्रेरी में है, राइट, पढ़ी हुई हैं।
तो आधे ज़्यादा रिसर्च तो वहीं हो गई।
हम्म।
अब उसमें से जिस चीज़ पे हमें ज़्यादा देखना है उसमें गूगल भी किया, फिर दोनों चीज़ों को एक पेपर पे लिखा और फिर उसका एक निष्कर्ष निकाला। अब वो निष्कर्ष जो है वो मेरा वर्जन है, It can be right, it can be wrong, which can not be proved in any case.
हम्म।
तो रिसर्च करने में बहुत ज़्यादा समय इसलिए नहीं लगा क्योंकि वो रिसर्च काफ़ी हद तक तो थी।
हम्म।
जब लिखना शुरू किया तो ये हुआ कि यार ये तो पता है, ये तो पता है, ये तो पता है, इसको सर्च कर लेते हैं और इनको मिला के फिर ये एक चीज़ निकल आती है, ये निकलती है तो हम बना देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अमृत का मैंने आपको बताया दो चीज़ें हैं, चलो स्पॉइलर तो नहीं है मगर थोड़ा सा बता देते हैं क्योंकि आपके सवाल का जवाब रहेगा वो। अमृत दो तरीके से है। एक हुआ अमृत का मतलब वाटर ऑफ लाइफ, जो बेसिकली कंसेप्ट है इस बुक का। एक तो अमृत वो हुआ जो समुद्र मंथन में निकला था, वो तो वो हुआ उसे आपने पी लिया और आप मर नहीं सकते, ऐसा कहा जाता है, देखा किसी ने नहीं हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक होता है सोमरस विच इज क्रिएटेड और जिसमें गोल्ड एक मेन इंग्रेडिएंट है, ये भी कहा जाता है, जो गॉड्स का ड्रिंक है।
हम्म।
अब उसमें क्या होता है कि वो आपके डीएनए को इस तरह ऑल्टर करता है कि आप बूढ़े नहीं होंगे, आप एज से नहीं मरेंगे, आप बीमारी से नहीं मरेंगे। यानी अगर आप एक कमरे में बंद हैं तो आप नहीं मरेंगे,
हम्म।
पर आपको किसी ने गोली मारी तो आप मर जाएंगे, आपका एक्सीडेंट हुआ तो आप मर जाएंगे।
हम्म।
ये मतलब आप कुदरती नहीं मरेंगे, You are biologically immortal but practically not immortal.
हम्म। हम्म।
अमृत वो हुआ कि you are immortal in any case.
हम्म। जो भीष्म जैसे
नहीं, भीष्म को तो इच्छा मृत्यु का वरदान था, उसने अमृत नहीं पिया था।
भीष्म तो इच्छा मृत्यु। हम्म।
अमृत तो बेसिकली एक कंसेप्ट है जो कहा यह जाता है कि शायद वो ब्रह्मा विष्णु महेश बस उनके उन्होंने पिया हुआ है क्योंकि वो अमर हैं, है ना।
हम्म।
जो डेमी गॉड्स हैं आपके वो सोमरस लेते हैं, इसीलिए दानवों के साथ राक्षसों के साथ लड़ाई जब होती है तो उसमें देवता भी मरते हैं क्योंकि वो मारे जा सकते हैं, खुद नहीं मरेंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये कंसेप्ट है बेसिकली, जो रिसर्च जो है वो बेसिकली इस तरीके से हमने की थी।
सर आपकी बुक ना स्टार्ट ही होती है लाइफ आफ्टर डेथ के ऊपर।
हम्म।
तो लाइफ आफ्टर डेथ एक ऐसा कंसेप्ट है, इसको लोग मानते भी हैं, लोग नहीं मानते। आपका क्या सोचना है?
देखिए लाइफ आफ्टर डेथ, अब इसमें जो लिखा हुआ है वो तो थोड़ा सा, थोड़ा सा क्या, वो तो फिक्शन ही है
फिक्शन है। मैं एज ए कंसेप्ट पूछ रहा हूँ, लाइफ आफ्टर डेथ आपके लिए क्या कंसेप्ट है?
मेरे हिसाब से। जितना मैंने पढ़ा है और जो हम बिलीव भी करते हैं वो बेसिकली ये है कि भाई एक तो आप अब हैं इस लाइफ में, एक वो है जो आपका पुनर्जन्म होता है, क्योंकि हम हिंदूज हैं तो पुनर्जन्म में विश्वास रखते हैं। एक बीच का है जिसको नीदर वर्ल्ड बोलते हैं या बॉर्डर वर्ल्ड बोलते हैं, जिसमें अगर आपने देखा हो विक्रम बेताल की कहानी आपने सुनी होगी ना, तो वो जो बेताल उल्टा, हाँ वो जो वो उल्टा लटका हुआ था ना, हाँ वो जो वो उल्टा लटका हुआ था, वो area is basically neither world.
हम्म। हम्म। आजकल बहुत देख रहा हूँ मैं। रामानंद सागर का।
जिंदा में भी नहीं है मगर रीबर्थ भी नहीं है, दैट इज़ नीदर वर्ल्ड।
हम्म। हम्म।
तो लाइफ आफ्टर डेथ पे कहा यह जाता है कि इंसान मरा और नेक्स्ट बर्थ लेने से पहले जो एक फेज़ है, ट्रांजिशन फेज़, वो लाइफ आफ्टर डेथ है। अब उसमें कहानियाँ बहुत सारी मिल गई कि आप स्वर्ग चले गए तो आपको लड्डू मिलेंगे खाने को, नर्क चले गए तो आपको तेल में पकाया जाएगा, वो सब तो पता नहीं, मगर लाइफ आफ्टर डेथ जो है वो ये बेसिकली।
विक्रम बेताल आपने बोला ना, तो एक्चुअली मेरा आजकल एक रूटीन है, मैं रोज़ सुबह जब वॉक करने जाता हूँ तो मैंने विक्रम बेताल ना यूट्यूब पे खोल रखा है।
हाँ, वॉक करते करते देखते हो।
<laughs> तो मैं नहीं देखता नहीं हूँ, हेडफोन लगा लेता हूँ और विक्रम बेताल चलता रहता है, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है।
हाँ।
वो पुरानी पुरानी कहानियाँ सुनाते ना, ये ऐसा हुआ वैसा हुआ, तो मेरा एक आध घंटा ना वो कहानी सुनते सुनते वॉक हो जाती है।
नहीं, आजकल यूट्यूब पे बड़ा पॉपुलर हो रहा है वो दोबारा।
<clears throat> मैं, मैं वैसे मेरे को तो अचानक स्क्रॉलिंग में दिख गया तो मुझे इंटरेस्ट आ गया, मैं देखते दोबारा।
एक्चुअली राजा विक्रम जो बने थे वही हैं जो राम बने थे, और वो हमारे मेरठ से जीते हैं अभी,
हाँ, राम सारे कैरेक्टर्स वही हैं जो रामायण वाले कैरेक्टर्स थे वही हैं।
हमारे मेरठ से जीते भी हैं ना अरुण गोविल।
हाँ जीते अरुण गोविल। तो मैं आजकल बहुत देख रहा हूँ। खैर लाइफ आफ्टर डेथ का ना मेरा एक डिफरेंट कंसेप्ट है, मतलब वही एक फिक्शन है मेरे दिमाग में भी। मुझे कभी कभी लगता है कि हमारी बॉडी और सोल दो चीज़ें हैं हमारे पास। जब डेथ होती है तो हमारी सोल बाहर निकल जाती है। ऐसे आप अज्यूम करिए कि जितने लोग मरते सबकी सोल बाहर आ जाती है। तो एक पैरेलल दुनिया है। मैं नहीं कहता कि कोई स्वर्ग होगा या नरक होगा, पर एक पैरेलल दुनिया है, नीदर वर्ल्ड कह लो, जहाँ पे मरने के बाद सब वैसे ही रहते थे, हम रह रहे हैं।
नीदर वर्ल्ड जिसे मैंने बोला,
चाहे अभी हम पॉडकास्ट शूट कर रहे हो सकता है कि हमारे बगल वाली चेयर में कोई दो सोल से बैठ के पॉडकास्ट शूट कर रही हो।
हम्म,
<laughs> मेरा मेरा ये मानना है। Sir, have you encounter someone who is good in जो आपने लिखा ना, mrit sanjivani vidya, वैसे आपने कहा कि किसी को पता नहीं है इसके बारे में।
किसी को पता नहीं है, कोई कहता है कि हम कर सकते हैं तो वो बेवकूफ़ बनाएगा, क्योंकि एक्चुअल में होता है नहीं होता है ये या तो गरुड़ पुराण में पढ़ा गया है या विक्रम बेताल की एक स्टोरी में है बस।
हम्म। अघोर विद्या,
अघोर विद्या नहीं होती, Aghor is a way of living basically.
वो जो अघोरी जो विद्या होती है उसमें भी ये नहीं है।
जो अघोरी होती ना, नहीं वो वो तो बेसिकली कंसेप्ट क्या है कि जो भी चीज़ इस पृथ्वी पर है वो ईश्वर ने बनाई है, तो उसका आप भोग कर सकते हैं।
हम्म।
तो इसीलिए जब आप ऐसा मैंने जो मैंने पढ़ा है, आई मे बी रॉन्ग, तो अघोरी का आप, अघोरी से सबसे ज़्यादा क्या चीज़ डरावनी लगती है उनकी? भाई वेशभूषा से तो कोई फ़र्क पड़ता नहीं आजकल, कोई बड़ी बात नहीं है। मेनली क्या है कि जो वो शमशान में बैठ के साधना करते हैं वो थोड़ा सा एक डिस्टर्बिंग फैक्टर है। प्लस जो बॉडीज़ जलाई जाती हैं उनके कुछ पार्ट्स को वो खाते हैं, वो एक्सट्रीमली डिस्टर्बिंग पार्ट है, है ना।
हम्म।
मगर उनके लिए नहीं है। उनके लिए देखा जाए तो एवरीथिंग इज शुद्ध एंड मेड बाय god.
हम्म।
तो वो तो बेसिकली क्या है कि उनके लिए सब बराबर है, बुरे नहीं होते अघोरी।
हम्म।
मतलब मैं किसी से मेरी कोई बातचीत नहीं हुई कभी, मगर आप बनारस जाएंगे या इधर हरिद्वार के साइड जाएंगे तो आपको कभी कभार मिल जाते हैं।
हम्म।
कुंभ में तो बहुत मिलते हैं।
हम्म।
डिस्टेंस एक मेंटेन हम लोग भी उनसे करते हैं और वो भी हमसे करते हैं,
हम्म।
बट मेरे ख्याल से बुरे नहीं होते।
मेरा एक एक्सपीरियंस है अघोरी बाबा के साथ का। मैं अपने शुरुआती दिनों में टेलीकॉम कंपनी में तो मैं टावर्स के सर्वे करता था कि कहाँ कहाँ टावर लगना है। तो मुझे याद है एक गोरखपुर के आसपास उत्तर प्रदेश में मैं एक दिन सर्वे कर रहा था कि कहाँ पे टावर लगाना है, तो एक गांव जैसा था।
हाँ।
तो मैं वहाँ पे सर्च करते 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 पहुँचा एक लोकेशन पे जीपीएस लेके, मैं इस लगे, जगह लगाना है टावर। तो वहाँ कुछ भी नहीं था, खेत खेत थे, जंगल सा था, और वहाँ एक झोपड़ी थी। तो मैंने सोचा कि चलो यार झोपड़ी में जाके पूछता हूँ किसका खेत है, यहाँ लगा सकते हैं कि नहीं। तो मैं गया तो उसमें दरवाज़ा नहीं था झोपड़ी में। तो मैंने थोड़ी देर आवाज़ लगाई, किसी ने आवाज़ नहीं, तो मैं अंदर चला गया। अंदर गया तो अंदर बाकायदा उनकी वो आग जल रही थी हवन की, वहाँ पे एक अघोरी बाबा बैठे हुए थे। वो मैं उनको देखा थोड़ा घबरा गया मैं कि <laughs> तो अंदर आ गया मैं। फिर वो खैर उन्होंने मुझे बैठाया, चाय पिलवाई, फिर पूछे ऊछे सबको। फिर जब मैं जाने लगा तो उन्होंने मुझे दो या तीन लौंग दी, कहा कि इसको ना अपने पर्स में हमेशा रखना, जब तक ये तुम्हारे पास रहेगी ना तुम्हारी कोई बात टाल नहीं सकती। और मुझे याद है काफ़ी समय तक वो मैं मेरे पर्स में रहती थी, पर अचानक से एक दिन गायब हो गई। आई डोंट नो कहाँ चली गई, कैसे खो गई, और दैट आई मिस्ड. और मुझे ना अभी भी कई बार रिग्रेट होता है कि ना वो एक ऐसा मोमेंट था, आप मानो चाहे ना मानो, पर एक वो ना एक फील आ जाती है कि अच्छा मैं ऐसे लोग से मिला हूँ जो सही में he was looking like someone other from the world.
हम्म, सिद्धि थे, सिद्ध पुरुष।
और हाँ, और उन्होंने जो चीज़ दी थी वो मुझसे मिस हो गई, तो आई ऑलवेज रिग्रेट क्या वो उससे क्यों मिस हो गई और कहाँ मिस हो गई। आई डोंट नो कि मैं उसको कभी मिल नहीं सकती।
शायद उसका वहीं तक का रोल था आपकी लाइफ।
वहीं तक का रोल था शायद, <clears throat> मे बी आप कह सकते हो, शायद मुझे भी ऐसे ही लगता है, शायद उसका रोल वहाँ तक था, वो वहाँ तक मेरे साथ रही, फिर वो अचानक से गायब हो गई। तो, तो बैक टू योर बुक, आपने बहुत चीज़ें मर्ज करी हैं आपने, science, फैंटेसी, वैदिक, तंत्र मंत्र, ये कई चीज़ों का मिक्स है जो आपने इस बुक में डाला है। What is the message which you actually wanted to convey through this?
देखिए, पहली चीज़, इसमें कई सारे ऑप्शंस हो सकते हैं। पहली चीज़ तो जब आप फिक्शन पढ़ते हैं तो ज़रूरी नहीं है उसमें कोई मैसेज हो। हम ज़बरदस्ती में मैसेज ढूंढते हैं कि अगर कोई स्टोरी बताई गई है तो उसका कोई मॉरल होगा, जैसा कोई ज़रूरी नहीं।
ये बचपन से सिखाया गया सर, मॉरल स्टोरीज।
हाँ, ऐसा बचपन से सिखाया गया। हाँ, हमें बहुत सारी चीज़ें बचपन से गलत सिखाई गई, ये भी उनमें से एक है।
हम्म।
तो क्योंकि फिक्शन का मतलब है कि कोई चीज़ आपको काल्पनिक बताई जा रही है आपके मनोरंजन के लिए, है ना, आपको पढ़ाने के लिए नहीं बताई जा रही, पहली चीज़ तो।
हम्म। हम्म।
अब जहाँ तक बात सीख की है, भाई ज़बरदस्ती निकालनी है अगर सीख, तो एक तो ये है कि आप नेचर के साथ खिलवाड़ ना करें, क्योंकि इसमें दो ऑप्शन, दो चीज़ें हैं जो हमने यूज़ की हैं।
हम्म।
एक तो ये mrit sanjivani vidya, क्योंकि ये किसी को आती नहीं है और ज़बरदस्ती में लकड़ी लेनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि एक वो बैलेंस बिगड़ता है नेचर।
हम्म। हम्म।
दूसरा कंसेप्ट इसमें है कि एक एक्सपेरिमेंट हुआ था जिसमें एक कंटेमिनेटेड ब्लड यूज़ किया गया था। अच्छा, उसमें कंसेप्ट क्या है कि वो सिंथेटिक ब्लड है, synthetic blood is already coming in the market, क्योंकि वो किसी को इमरजेंसी में ब्लड चाहिए होता तो बड़ी लकड़ी है, पहले डोनर लेके आओ फिर ये करो वो करो।
hmm. हम्म।
तो ऑलरेडी इस पर रिसर्च चल रही है और कुछ सैम्पल्स बने भी हैं, है ना। उसी से ही हमने वो कंसेप्ट उठाया था। तो वो इसमें एक प्रोसेस बताया गया है, तो that is an actual process of making a synthetic blood. अब हमने उससे फिक्शनल पार्ट क्या डाला कि भाई एक पर्टिकुलर प्रजाति है बैट्स की, ये कोविड के बाद लिखी थी तो ज़रा सा वो बैट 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 बड़े पॉपुलर हो रहे थे।
बैठ जा। <laughs>
अच्छा, जब हमने बैट्स को लिया और उन उस बैट ब्लड से वैम्पायर बना, तो हमने कहा भाई वैम्पायर बना तो वेयरवुल्फ भी होने चाहिए, भाई उनकी भी तो तादाद पूरी हो, कम से कम अकेले तो ना पड़े हो।
हम्म। हम्म।
तो फिर हमने कहा भाई ठीक है, एक सर्टन टाइप का वुल्फ, एक सर्टन टाइप का बैट, इनके ब्लड को यूज़ किया गया, जिसकी वजह से वो पर्टिकुलर इंसान जो सिंथेटिक ब्लड की वजह से हील अप हो सकता था, वो हील अप तो हुआ, मगर उसमें वैम्पायर वाली टेंडेंसीज और वेयरवुल्फ वाली टेंडेंसीज आ गई, सॉर्ट ऑफ, है ना, क्योंकि ये इमॉर्टैलिटी पे बेस्ड है पूरी बुक जो बेसिक है।
हम्म। हम्म।
And vampires and werewolves are immortals, जो जो लेजेंड्स कहा जाता है, है ना।
कहानी में। हाँ, जो मिथ्स, मिथ्स हैं।
हाँ, मिला तो कोई है नहीं और ईश्वर करे ना ही मिले, है ना, वरना फिर हम दोनों ऐसे बैठे नहीं होंगे।
ओ। <laughs> सर आपने ना, अ, जैसा मैंने शुरुआत में भी कहा था, आपने दो साल में छः सात नॉवेल लिख डाली है।
हम्म।
इतनी जल्दबाजी क्यों है सर? मतलब बहुत सारी कहानियाँ हैं कि बस सबको सुना देनी है जल्दी से।
नहीं, बहुत सारी नहीं है, ये बेसिकली वाटर ऑफ लाइफ के ही पार्ट्स हैं, तो बड़ी कहानी है।
हम्म।
अब एक प्रोसेस तो ये था कि हम तीन साल लग के इसे इतना मोटा लिखे।
हम्म।
अब इसे इतना मोटा अगर हम लिख देते तो वो खुद को देखने के लिए तो बहुत अच्छा लगता, मगर आज की रेट में इतनी मोटी किताब उठा के कोई नहीं पढ़ता, है ना, ना टाइम है ना लोग पढ़ते।
लोग पढ़ना नहीं चाहते। हम्म।
तो इसलिए ये हुआ कि why not bifurcate it into different books, और उनको अलग अलग उसमें निकालते हैं तो नंबर ऑफ बुक्स भी बढ़ती है, ब्रांडिंग के पार्ट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए, और स्टोरी भी आगे बढ़ती है, फिर एक जिज्ञासा बनी रहती है कि भाई अगली किताब लेनी है, है ना।
हम्म हम्म।
क्योंकि शॉर्ट चीज़ें होती हैं ना तो लोग जल्दी जल्दी पढ़ते हैं, बड़ी होती है तो लोग छोड़ देते हैं।
हम्म।
क्योंकि ऐसा नहीं है कि भाई हर किसी को पसंद आएगी आएगी, मैं ये नहीं कहता। किसी को नहीं पसंद आई मगर पतली है तो ये होता है यार चलो ख़त्म तो कर लें, देखें क्या हुआ।
हम्म।
ख़त्म करते करते नॉर्मली चांसेस ये होते हैं अच्छा अभी इसका कंटिन्यूशन पार्ट भी है, चलो ले लेंगे, पतली सी तो है, ये तो देख लें हुआ क्या था।
हम्म।
अगर एक साथ इतनी मोटी है,
वो एंड तक पहुँचेंगे नहीं मतलब।
हम्म,
तो इसका ये ये तो वॉल्यूम वन ना, बुक वन है, इस पर कितने आगे सर इसके?
ये बेसिकली वाटर ऑफ लाइफ जो है ये एक यूनिवर्स है।
हम्म।
इसमें जो कैरेक्टर्स हैं वो हर बुक में सेम रहेंगे, बैकग्राउंड स्टोरी हर बुक में सेम रहेगी, मेन स्टोरी कुछ तो वही कंटिन्यू में रहेगी, कुछ चीज़ ऐड हो जाएंगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसकी भी जो बुक टू आएगी, अगर आपने इसे नहीं पढ़ा है, डायरेक्टली उसे पढ़ा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मगर आप इसके साथ पढ़ेंगे तो आपको कंटिन्यूएशन दिखाई देगा।
हम्म। तो ज़्यादा मत। हम्म हम्म हम्म।
तो वाटर ऑफ लाइफ की दो सीरीज इस बार और आ रही जो दिसंबर तक आ जाएगी।
हम्म। सर आप Publisher भी हैं, आप खुद की एक राइटर्स कम्युनिटी भी डेवलप कर रहे हैं।
हम्म।
मतलब मैं खुद मेरठ आ चुका हूँ आपके इवेंट में, अभी शायद जुलाई में फिर होने वाला है। तो what is the motto behind it? Publishing company को बढ़ाना है या एक खुद की राइटर कम्युनिटी डेवलप करनी है? What is the concept behind doing this?
ये दोनों ही चीज़ें पार्ट है। मेन चीज़ क्या है जो मैंने सर्वे किया पब्लिशिंग शुरू करने से पहले, वो ये था कि इंडिया में बहुत सारे ऑथर्स ऐसे हैं जो बहुत अच्छा लिखते हैं।
हाँ।
सारे ऑथर्स तो हर जगह अच्छा नहीं लिखते, मगर बहुत सारे ऑथर्स बहुत अच्छा लिखते हैं। मगर उनके साथ समस्या ये है कि किताब को बेचे कैसे या किताब को ऑडियंस या रीडर्स तक पहुंचाए कैसे, ये नहीं पता और ये कोई बताता भी नहीं आज की डेट में,
हम्म। हम्म। सबसे बड़ी प्रॉब्लम वही है, लिखने वाले बहुत हैं पर बुक नहीं बिकती लोगों की।
है ना। अब आज की डेट में आप किसी भी, मैं किसी पब्लिशिंग हाउस का नाम नहीं लूँगा, एक जनरल ट्रेंड है, पब्लिशिंग हाउस ने बुक छापी, बहुत अच्छी छापी, मार्केटिंग के क्या तरीके हैं, book signing event, which is, I am sorry to say on live TV, that it is a waste of time and money,
मेरा भी यही व्यूअर्स।
है ना। क्योंकि आज की डेट में अगर आप मैथमेटिकल फार्मूला कैलकुलेट करते हैं, पहली बात तो इस बात की कितनी प्रोबेबिलिटी है कि जिस दिन आप बैठ के साइन कर रहे हैं किसी भी X Y Z book store में कितने लोग आएंगे, पहली प्रोबेबिलिटी।
कौन? कोई नहीं होगा। हम्म।
मैंने मान लिया आ गए,
सर वो आते उसके वजह बहुत ही ब्रांडेड ऑथर हो, सेलिब्रिटी।
बहुत ही ब्रांडेड होता है ना। हाँ नहीं, हम एक जनरल फुटफॉल की बात करते हैं, आप या मैं, मैं बैठ के यहाँ बुक साइन कर रहा हूँ,
हम्म। पांच लोग छह लोग होंगे स्टोर में बस।
मैं कह रहा हूँ दस लोग हैं, ठीक है, उन दसों में से वो बुक खरीदने ही आए हैं, ये प्रोबेबिलिटी।
हाँ।
वो उनको वही जॉनर खरीदना है जो मैं लिखता हूँ, दूसरी प्रोबेबिलिटी। अगर वही जॉनर खरीदना है जो मैं लिखता हूँ, उसके बाद भी मेरी पसंद आएगी या नहीं आएगी, तीसरी प्रोबेबिलिटी। और चौथी सबसे इंपॉर्टेंट कि वो अमेजन पे जब सस्ती मिल रही है तो वो वहाँ से क्यों लेगा।
हम्म। तो प्रॉब्लम क्या है, बहुत सारी चीज़ ऐसी करी जाती है जो ऑथर को ये फील कराए कि वो ऑथर है, और बुक साइनिंग भी उसमें से एक ही एक है।
हम्म। हाँ, मतलब वो यही रहा है कि कुछ अजीबोगरीब सा ट्रेंड है।
हम्म।
तो आई मीन, खैर हम कमियाँ नहीं गिनाते, coming back to your question, तो मेरा मेन मोटिव इसको करने का ये था कि instead of a book author की विजिबिलिटी क्रिएट की जाए, क्योंकि मेरा एज अ ब्रांडिंग कंसल्टेंट ये मानना है कि if you are a brand, anything that you create is automatically branded.
हम्म। हम्म। hmm. हम्म, हम्म।
अगर आप एक बुक पे मेहनत करते हैं तो आप उसे कामयाब बना सकते हैं, ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
पर आप अगर अपने ऊपर मेहनत करते हैं वही, तो आपकी सारी बुक्स पे आपको बार-बार मेहनत नहीं करनी पड़ेगी।
तो वो तो मैं हमेशा कहता हूँ, बुक की मार्केटिंग करनी नहीं चाहिए, it should be author branding which need to be done. और अगर ऑथर ब्रांडिंग में बुक अपने आप बिकती है फिर उसके बाद।
तो तो पब्लिशिंग हो गया, चाहे ऑथर कम्युनिटी डेवलप करना हो गया। अब कम्युनिटी जो डेवलप की है आपने तो देखी हुई है, आप आए हैं, it's like author promoting author, प्रतिस्पर्धा नहीं है वहाँ पे बिल्कुल भी। तो जब आप एक दूसरे को प्रमोट करते हैं तो आप ज़्यादा प्रमोट होते हैं,
सबसे इंपॉर्टेंट मतलब सबसे पहले तो ऑथर्स को दूसरे को प्रमोट करना ही चाहिए, उसके बाद अदर्स करें वो अलग बात है, पर ऑथर्स को तो करना ही चाहिए दूसरे को प्रमोट, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़।
करना ही चाहिए।
और वैसे मेरी भी काफ़ी ऑथर फ्रेंड्स हैं एंड वी डू इट, हम करते हैं एक दूसरे के लिए। और मेरे ख्याल में that is the basic thing what need to be done, बहुत इंपॉर्टेंट है। So what about spirituality? You are spiritual?
हम्म, डेफिनेटली। आप अगर इंडिया में हैं और स्पिरिचुअल नहीं है, then you are not an Indian.
So what's your definition of spirituality?
Again spirituality is a way of life, उसका religion से कोई लेना देना नहीं।
Hmm.
आप सात्विक जीवन व्यतीत कर रहे हैं। सात्विक का मतलब ये नहीं है कि आप संन्यास ले रहे हैं। आप नॉर्मल स्पिरिचुअल का मतलब होता है कि एक ओवरऑल डेवलपमेंट, अपना, सोसाइटी का, आप, आपको जो सोसाइटी ने दिया है आप कितना वापस दे रहे हैं, ये एक चीज़ है।
Hmm.
दूसरों के लिए आप कितना कर रहे हैं उसी का ही पार्ट है। आप खुद अपने आचरण में कितने शुद्ध हैं, ये तीसरा पार्ट है। तो ये सब चीज़ें मिला के जो है आपकी पर्सनैलिटी बनती है, और वो पर्सनैलिटी और उन कंसेप्ट्स पे अगर आप चल रहे हैं then you are spiritual. Spirituality basically India की आत्मा है।
मैं religion की बात नहीं कर रहा हूँ, आप किसी भी religion के हो, spirituality आत्मा है।
हम्म। बिल्कुल
इंडिया सस्टेन ही नहीं कर सकता अगर उसमें से spirituality हटा दी जाए, क्योंकि वो एक यूएसपी है जो और किसी कंट्री के पास नहीं।
ट्रू सर। सर इसी इसी टॉपिक पर मैं एक लास्ट क्वेश्चन पूछता हूँ आपसे। जो आज की जनरेशन है, या मैं अपनी जनरेशन बोलूँ, मुझे रामायण आती है, मुझे महाभारत आती है, क्योंकि मैंने रामानंद सागर की रामायण महाभारत सब देखी है या पढ़ी भी है, क्योंकि हमारे टाइम पे पढ़ने का फैशन भी था, हमने पढ़ी भी है, सुनी भी है, हमें वो कल्चर सब चीज़ें पता है।
ठीक है,
और अगर मैं आज की जनरेशन की बात करूँ, आपका ही बेटा है, मेरा ही बेटा है, मैं देखता हूँ ये लोग, अगर मैं उनको बोलूँ कि बेटे तुम्हें रामानंद सागर की महाभारत देखनी, रामायण देखनी है या महाभारत देखनी है, नहीं देखनी है, वो देखना नहीं चाहते। उनका उनका कंटेंट लेवल अलग है, वो कोरियन सीरीज ज़्यादा देखना पसंद करेंगे। <laughs> तो जो हमारा कल्चर है, एक तो वहाँ से गया, पढ़ना, रीडिंग हैबिट्स आपको ही पता है बहुत कम हो गई है। They will prefer to go and watch YouTube and then read a book.
YouTube पे देख लेंगे इस बुक में क्या है,
बिल्कुल, उस पर वहाँ पर उसको रीड नहीं करते।
या हिमांशु जी के पॉडकास्ट पे पता चल जाएगा।
तो जब हम ये बात करते हैं कि जैसे कि आपकी बुक, क्योंकि वैदिक कल्चर के बारे में काफ़ी कुछ बात करते हैं, इसलिए मुझे मतलब कि क्या आपको लगता है कि आने वाले टाइम में जो जनरेशन है वो हमारे, क्योंकि जब हम बात करते हैं हमारे वेद, पुराण, रामायण, महाभारत, इन चीज़ों से दूर हो जाएंगी या इनको उन तक पहुंचाने का कोई ज़रिया बदलने की ज़रूरत है?
देखिए, दूर तो हम खुद कर रहे हैं।
हम्म।
पहली बात तो क्रिएटिविटी के नाम पे हमने रामायण के ही पचासियों वर्जन निकाल दिए, और बहुत सारे ऐसे हैं जिसमें हमने राम को दोषी ठहरा के रावण को हीरो बना दिया, है ना।
हम्म। हम्म, हम्म,
तो ये तो हमने किया ना, ये हमने जनरेशन को दिया।
हम्म, हम्म,
फिर हम ये कहते हैं कि आप रामानंद सागर की देखो, एक तो वो स्लो है ना, क्योंकि उस टाइम पे वैसे ही होता था शूट।
हम्म,
महाभारत कंपैरेटिवली फास्ट है, है ना। फिर उसमें आपने रामचंद्र जी को बिल्कुल ऐसे दिखाया जैसे भगवान है, जबकि वो तो अवतार थे, है ना।
हम्म, हम्म,
मगर चलो हमने मान लिया भगवान थे, क्योंकि भगवान तो हमने बना ही दिया उन्हें, हमें उनके पथ पे ना चलना पड़े इसलिए हमने उन्हें भगवान बना दिया, है ना, कि भाई ये तो भगवान ही कर सकते हैं, तो करना ही नहीं पड़ेगा, है ना, ना मेहनत करनी पड़ेगी।
हम्म, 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 हम्म,
अब क्या है कि जब हम इस वैरायटी को परोसते हैं कि भाई कोई कह रहा है कि रावण बहुत अच्छा था, कोई कह रहा है रावण की कोई गलती नहीं था, फिर वो बहुत सारी स्टोरी के वर्जन्स भी हैं। एक तो ऑलरेडी रामायण के वर्जन्स बहुत सारे हैं अगर हम एग्जाम्पल लें, फिर उसमें ऑथर्स ने बहुत सारे वेरिएशन निकाल दिए, है ना, कि ये इसमें ऐसा हुआ था, इसमें ऐसा हुआ था, हो सकता है ऐसा हुआ हो,
हम्म,
है ना?
हम्म।
ये भी अब आजकल ये भी है कि ऐसा हुआ हो,
ये भी कहते हैं तो हुआ ही नहीं होगा।
हुआ ही नहीं होगा, ये ऐसा भी बहुत था। मैंने अपनी इस बुक में, हम औरों को क्यों जाए, हमने भी कहा है कि आगे जब बुक्स आ रही हैं उसमें एक जो कंसेप्ट है वाटर ऑफ लाइफ का, वो बेसिकली क्या है कि समुद्र में से अमृत निकला और उस समय वो लड़ाई वड़ाई हुई, विष्णु जी ने मोहिनी का आंशिक अवतार लिया और वो उनसे बचा लिया असुरों से। उसके बाद उसे इंद्र को दे दिया कि भाई देवताओं में बांट दीजिए, देवताओं ने पी लिया। अब यहाँ हमारी फिक्शन शुरू हुआ कि भाई वो पूरा नहीं पिया गया था, बचा था, उसे इंद्र को दे दिया गया कि अब आप इसे संभाल के रख दीजिए।
हाँ। हाँ। हाँ।
उन्होंने उसके चार हिस्से करे, चार अलग अलग पात्रों में रखा और चार जगह उनको छुपा दिया गया।
हाँ।
और एक सर्टन सोसाइटी को, एक सर्टन ग्रुप को ये जिम्मेदारी दी गई कि आपको और आपके आने वाली जनरेशन्स को इसको प्रोटेक्ट करना है ताकि असुर जब भी पृथ्वी पर वापस आए तो वो इसको ना ले पाए।
हाँ।
हमारी स्टोरी का बैकग्राउंड भी वही है कि जो इसमें हमने एक काल्पनिक पीठ का जिक्र किया है, मठ का, हिमालय में त्रिशक्ति पीठ, ऐसा कोई है नहीं कि एक पात्र जो है वो वहाँ है and a group of society is guarding it.
हाँ। हाँ। हाँ।
उस सोसाइटी को हमने अशोकन सोसाइटी से भी कंपेयर किया है कि हो सकता है वो वही अशोकाज नाइन हो, उनमें से एक, क्योंकि इमॉर्टेलिटी के बारे में एक किताब में लिखा है जो अशोकाज नाइन बुक्स है, है ना, माइक्रोबायोलॉजी की जो बुक है उस पर लिखा है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो हम ये मान के चलते हैं कि भाई वो माइक्रोबायोलॉजी की जो बुक है वो उस पीठ में है और वहीं पे वो कलश है।
परफेक्ट। तो सर मैं अपने रीडर्स को बोलना चाहूँगा कि Rise of the Devil Tanmay sir की बुक है, बहुत इंटरेस्टिंग है। पॉडकास्ट में आपने सुन ही लिया होगा कितना इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग कंसेप्ट इसके अंदर। और फर्स्ट बुक को ज़रूर पढ़ लो ताकि आने वाली पूरा जो वाटर लाइफ है उसका जो पूरा <laughs> यूनिवर्स है उसको आप समझ सको। तो sir thanks a lot for being on this show, talking such an insightful. मैंने इस शो को बहुत वास्ट नहीं किया क्योंकि मैं पॉइंट टू पॉइंट बात करना चाहता था, स्पेशली क्योंकि मैंने जो लास्ट में बात की आपसे जनरेशन वाली, जो हमने टॉपिक पे बात करी, चाहे वो हमारी mrit sanjivani vidya के बारे में हो, अघोर विद्या के बारे में हो, रामायण महाभारत की बात हो, मैं चाहता था कि जनरेशन जो यंग जनरेशन है, क्योंकि ये बुक ही यंग जनरेशन के लिए है, फैंटेसी बुक है और ये इस टाइप की बुक्स यंग जनरेशन ज़्यादा पढ़ती है, तो मैं चाहता था कि वो जब इस वीडियो को देखें तो वो पॉइंट टू पॉइंट उन चीज़ों को सुन सकें कि इस बुक में क्या है। घुमा फिरा के बहुत लंबा पॉडकास्ट वो कभी देखेंगे नहीं। तो इसलिए दोस्तों आप ये पॉडकास्ट आपके लिए था, पॉइंट टू पॉइंट की बुक में क्या है। तो go and grab this book, description box में इसकी लिंक है, बाय करना, कमेंट सेक्शन में लिख के बताना बुक कैसी लगी, और सर से कोई और क्वेश्चन होना तो do drop in a message, sir भी जवाब देंगे, मैं भी जवाब दूंगा। तो thank you sir for being on this show of books.
Thank you, it's was an honour.
Thank you sir.